गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सब अपने घर पे सुरक्षित होंगे। ठीक है, आज हम नई मात्रा सीखेंगे। नई मात्रा कौन सी है? आप ये देखिए, अह की मात्रा। आप ये जो मात्रा देख रहे हैं, दो डॉट्स देख रहे हैं ऊपर और नीचे, तो इनको हम एह की मात्रा कहते हैं। इसे हम जब शब्दों के साथ उच्चारण करते हैं तो ह का साउंड आता है। ठीक है, ज़्यादातर ये जो हमारी मात्रा है ये संस्कृत में यूज़ होती है। अब हम इससे जुड़े हुए कुछ शब्दों को देखेंगे, वो बनते कैसे हैं। ठीक है, अब आप ये देख रहे होगे, पहला ये अक्षर है। ये देखो, ये किस चीज़ का दृश्य है? ये सुबह का दृश्य है, जिसे हम हिंदी में प्रातः कहते हैं। ये प के साथ प्रा बन गया, प, और ये जो जो नीचे लाइन है ये र कहलाती है, और ये आ का डंडा प्रा कहलाता है। ये पूरा शब्द कहलाया प्रा। ठीक है, क्या कहलाया? प्रा। ये कहलाया प्रा, ये त और ये ह, जैसा कि मैंने अभी बताया था। तो पूरा अक्षर क्या बना? प्रातः। ठीक है, अब हम नेक्स्ट चेक करते हैं। अब आप ये देख रहे हो, ये लड़की जो है आपको कैसी नज़र आ रही है? ये तो क्राई कर रही है, रो रही है, यानी दुखी है, तो दुख दुख है ये। ठीक है, वैसे तो हम दुखी कहते हैं, यहाँ पे दुख दिखाया हुआ है। द के साथ देखो छोटे ऊ की मात्रा है यहाँ पे, तो दु और फिर ह ख, दुख कहलाता है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट चेक करेंगे। अब देखो ये कौन सा नंबर है आपका, ये कौन सा नंबर है? ये आपका सिक्स है ना, हिंदी में कहते हैं छः। छ के साथ ह भी बोलते हैं, तो ये छ ह छ। ठीक है, समझ में आ गया। अब आपको पता चल गया ना कि ये जो ह की मात्रा है, एह की मात्रा है, ये जो ये कैसे यूज़ होती है, है ना। अब हम व्यंजनों के साथ इसका उच्चारण सीखेंगे कि व्यंजनों के साथ हम इसका उच्चारण कैसे कर सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे एह की मात्रा, कक्षा कार्य नौ सात दो हज़ार बीस। ठीक है, आज की तारीख। अब आगे पढ़ेंगे, ये कौन सा है? क ह कह, ख ह ख, ग ह ग, घ ह ग, च ह च, छ ह छ, ज, ह, जह, झ, ह, जह, यानी हर व्यंजन के साथ ह बोलना है हमें, तभी वो पूरा हमारा एह का साउंड आएगा। जैसे ट, ह, टह, ठ, ह, ठ, ड, ह, ड, ढ, ह, ढ, त, ह, त, थ, ह, थ, द, ह, द, ध, ह, द, प, ह, प, फ, ह, फ, ब, ह, ब, भ, ह, ब। ये हमारे सारे व्यंजन हो चुके हैं। अब आपने देखा होगा कि इनका उच्चारण हमने कैसे किया है। अब कल की क्लास में हम थोड़ा सा ये चेक करेंगे कि इनके साथ शब्दों का उच्चारण हम कैसे करेंगे, शब्द हम बनाएंगे कैसे। ठीक है, थोड़ा सा ये डिफ़िकल्ट है, I know. हमारा जो बहुत ज़्यादा ये जो है डेली लाइफ में हम ये वाले यानी जो मात्रा है वो यूज़ नहीं करते हैं बेटा, ये सिर्फ संस्कृत में यूज़ होती हैं। ठीक है, संस्कृत आप जब बड़ी क्लासेस में जाओगे तब आप सीखोगे, तब आपको पता चलेगा कि इस मात्रा का उपयोग वहाँ पे होगा। ठीक है, अपना ध्यान रखिए और स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।